हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम smile 3.0 में कक्षा 10वीं गणित का सॉल्यूशन लेकर आए हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन है कि बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिदम का कथन लिखना है अपने को, उसके बाद इसका एक उदाहरण भी देना है और सत्यता की जांच करनी है। तो आइए देखते हैं इसका पूरा सॉल्यूशन। तो बच्चों देख सकते हो आप कि यहाँ पर विभाजन एल्गोरिदम का जो पूरा कथन है वो लिखा है, जो कि बिल्कुल मैंने आपकी बुक से ही लिया है कि पी एक्स और जी एक्स कोई दो बहुपद है जहाँ जी एक्स का मान जीरो नहीं है, तो हम ऐसे प्राप्त कर सकते हैं कि P x equal to g x into q x plus r x. कहने का मतलब है बच्चों कि ये वही है कि भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल, यानी कि दो बहुपद दिए हैं, यदि उनकी भाग की क्रिया करते हैं तो हमें जो भागफल और शेषफल प्राप्त होता है वो चार चीज़ें होती है हमारे पास, और उससे क्या है कि हम भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल, ये वाला सिस्टम है। अब इसका उदाहरण देखते हैं हम अब। तो बच्चों यहाँ पर उदाहरण देख सकते हो आप, एक उदाहरण लिया है मैंने इसमें, एक उदाहरण लिया है मैंने इसमें, और यहाँ पर पूरा भाग दिया है और आप देख सकते हो कि पूरी प्रक्रिया करी हमने। यहाँ पर जो है शेषफल बचा है, शेषफल बचा है थ्री और भागफल मिला है हमें एक्स माइनस दो। अब हमने क्या किया है आगे चलकर इसका कि बस विभाजन एल्गोरिथम वाले फार्मूले में वैल्यू पुट कर दी है और आप देख सकते हो कि हमें यहाँ पर दोबारा भाज्य मिल गया। यानी कहने का मतलब बच्चों कि भाज्य जो है भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल के बराबर होता है। तो विभाजन एल्गोरिथम क्या हो गया है, सत्यापित हो गया है। तो आप ये सारी चीज़ें नोट कर लीजिए ऊपर वाली, और ये सारा कथन और ये उदाहरण देख सकते हैं आप बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों कि बहुपदों पी एक्स को जी एक्स से विभाजित करना है, भाग देना है और भागफल एवं शेषफल ज्ञात करना है। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि पी एक्स बराबर four x cube minus eight x plus five, इसको भाग देना है हमें एक्स माइनस थ्री से। तो आइए देखते हैं। तो बच्चों आपके सामने ये पूरा सॉल्यूशन दिखाई दे रहा होगा। ये हमें पी एक्स को Q, P Q, P x को जी एक्स से भाग देना था और ये मैंने पूरा सोल्व करके बताया है आपको। इसको नोट कर लीजिए, मैं इसको समझाऊंगा नहीं वरना वीडियो लंबा खिंच जाएगा। तो आप देख सकते हो भागफल उतार सकते हो और शेषफल उतार सकते हो बेटा। नेक्स्ट चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, इसमें फोर एक्स की पावर फोर है, उसके बाद माइनस एक्स की पावर थ्री है, प्लस फोर एक्स प्लस वन है, इसको भाग देना है जी एक्स बराबर दो एक्स माइनस वन से। तो आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन।
तो बच्चों यहाँ पर आपको इसका सॉल्यूशन दिखाई दे रहा है नेक्स्ट वाले का, और यहाँ पर आपको लास्ट में दिखाई दे रहा होगा कि ये जो बच्चों है सत्रह बटा आठ है, है ना। तो इसका ध्यान रखना आप, मैंने पूरा सोल्व करके बताया है, आप इसको नोट कर सकते हो, स्क्रीन शॉट भी ले सकते हो इसका बच्चों, ठीक है। ये, ये देखिए आप, है ना, वो लास्ट में जो शेषफल बचता है वो बचता है पच्चीस बटे आठ बचता है, और जो भागफल आया हमें दो एक्स की पावर तीन प्लस एक बटा दो एक्स घात दो प्लस एक बटा चार एक्स प्लस सत्रह बटा आठ। इसी प्रकार के डेली सॉल्यूशन के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.